यहे है वाइश ऑफ जेसनर मियर दोस्तों वाइश ऑफ जेसनर मेर में आप सभीका स्वागत है जेसनर मेर के पास के अनेक सरूर के बारे में हमने आपको जानकारी थी आईए चलते हैं एक और सर्वर के बारे में रामगर्ड रोड से करीब तीन किलोमेटर दूर कारागरा के पास से कच्छे रोड की तरफ हम जब आगे की तरफ चलते हैं तो इन पहाडियों के बीच में जिने हम इस्थानी भाचा में मगरा कहते हैं और इन मगरों के बीच में से जोते हुए हम आगे की और बढ़ेंगे जब हम आगे की और बढ़ेंगे तब हमें एक सुन्दर सा तालाब दिखाई देगा जिसे हम इसर लाल जी का तालाब कहते हैं इसर लाल जी एक पुश्करणा ब्राहमन थे और उन्होंने अपने समय में एक सुन्दर से सरोवर का निर्मान कराया जिसे हम आज इसर लाल जी के तालाब से जानते हैं पहाड़ी के उपर एक सुन्दर सा आराम ग्रह बना हुआ है तेले पत्थ्रों से सुजित जैसे मेरी सिल्प कारी का ये अद्भुद नमना है जब हम इसके अंदर प्रविश करते हैं तो आप देखिए चारा तरफ पीले ही पीले पत्थ्र नजर आते हैं विसाल खंबाव परिस्तिती है आराम का पूर्ण रूप से रोशंदार है हवादार है बहुत ही सुन्दर हवा यहाँ चलती रहती है सामने से पूरे सहर का नजरा हम देख सकते हैं यहां तक की इसके उपर से बैठकर हम पूरे तालाब की नग्रानी रख सकते थे तो पूरे तालाब का एक विन्यूम दर्शे भी यहां से देखने को मिलता है पूचाई होने की वज़े से यह अपने आप में बहुती सुन्दर बहुती रमणिक बन जाता है सामने जो हमें दिखाई दे रहे हैं यह जो इसके बंद है जो स्यम पीले पत्थर से बने हुए यह पूरा का पूरा बंद या पूरा का पूरा घाट जिसे हम कह सकते हैं पक्का घाट है और कलात्मक रूप से बहुत ही सुंदर है तलाब में उतरने के लिए सीडियां पास पास में जरोखे अपने आप में जेसल मेरी सिल्प का एक अद्बुत नजारा पेश करते हैं हलांकि मई जून का मैना है बारी से नहीं है ऐसे में यहां पानी नहीं है लेकिन जब इस तलाब में पानी भर जाता है तो अपने आप में यह रमणिक हो जाता है इसर तलाब के ही किनार पर इस्तित है एक छोटा साम मंदिर जो अपने आप में विख्यात है जिसे हम कहते हैं पर्चा गणेजी का मंदिर सहरवाशियों की अटुट आस्था का परती की उसकरना युवाओ दोरा इस मंदिर का काया कलब किया जारा है बहुत ही मेहनत से इसे बहुत ही सुन्दर बनाया जारा है हलांकि वर्थमान में ये तालाब दूरदुशा का सिकार है और हम अपनी इस विरास्तन दरोवर को सम्हाल ही पा रहे हैं लेकिन अगर हम इसको सम्हालते हैं इसका सेलेक्शन करते हैं तो ये अपने आप में एक रमड़िक है वोईस अपजेस्व में प्रयास करेगा जब इसमें पानी आजाएगा तब भी हम आपसकी उत्तम छटा को दिखाने का प्रयास करेंगे तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं वोईस अपजेस्व में ऐसे और भी वीडियस देखने के लिए आप सब्सक्राइब किजिए हमारे जैनल वोईस अपजेस्व में